हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं बच्चे आप? उम्मीद करते हैं आप सब कुशल पूर्वक कुशल मंगल होंगे। आइए बच्चे, आपका स्वागत है Nostrum Study Point और CAPSULE CLASS NUMBER 6 में। बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग, जय हिंद बच्चे, जय हिंद, जय हिंद, हिंद की जय। शाबाश। एक बार सभी बच्चे जुड़ जाइए एक बार और शुरुआत करते हैं। आज जो पार्ट होगा वो कोरिलेटेड होगा वर्क, पावर और एनर्जी से। अक्षय कुमार, कमल, गुड इवनिंग बेटा। चलिए खुश रहो बेटा। विजय भव, प्रवीण, प्रीति पटेल प्रयागराज से जी, जॉनी शर्मा, जय हिंद, जय हिंद। चलिए बेटा, आज जो बच्चे जुड़ चुके हैं और अपने को क्या, अपने को तो बस पढ़ाने से मतलब है। चलिए यहां ध्यान दीजिए, वक्त नहीं है अब हमारे पास, ना आपके पास, ना उन अफवाहों से बचकर रहो जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि पेपर नहीं होगा। हॉल टिकट आपके पास एडमिट कार्ड आने लगे हैं, बिल्कुल अब वक्त नहीं है। बिल्कुल जी, राम राम जी, नमस्कार आगरा से, बहुत बहुत नमस्कार बेटा। चलिए शुरुआत करते हैं। रितेश प्रजापत, खुश रहो बेटा। सभी बच्चे एक बार अपने ग्रुप्स में सभी तो शेयर कर दें मैक्सिमम से मैक्सिमम। और शुरुआत करने जा रहे हैं हम कंपटीशन किट नंबर 6, इंफॉर्मेशन CAPSULE। जिस दिन पेपर होगा, पेपर का डिस्कशन होगा, उस दिन मैं यहां से हेडलाइन सेलेक्ट कर करके बताऊंगा कि बेटा देखो एक क्वेश्चन यहां से आया, एक इस CAPSULE से आया है, समझ रहे हो। उस दिन जो बच्चे नहीं जुड़े थे उन्हें पश्चाताप होगा। आइए मुझे एक बात बताओ, यहां से स्टार्ट करने जा रहे हैं। हिंदी मीडियम मैं देखता हूं, हिंदी मीडियम वाला बच्चा भी बड़े प्यार से सुनता है क्योंकि उसे उम्मीद है कि समझ में आता है। देखो बेटा, सबसे पहले आता बात वर्क डन की, कार्य की। वर्क डन क्या होता है हम जानते हैं। वर्क डन जो होता है कार्य एफ डॉट एस होता है। पहली बात तो वर्क डन जो है वो डॉट प्रोडक्ट है। कौन सा प्रोडक्ट है? डॉट। ये डॉट गुणांक है, याद रखना। वर्क डन कैसी क्वांटिटी है? स्केलर है, वो जी अदिश है। और जब भी किसी डॉट को तोड़ते तो हम किसमें टूटता है? कॉस थीटा में। F S cos theta. Clear है जी? बिल्कुल।
प्रिया कुमारी राधे राधे बेटा, कृष्णा गौरव, हाँ जी, एलेक्स प्रयागराज की धरती से नमस्कार करता है, नमस्कार, क्या बात। चलिए, work done if the angle between force and displacement is not 90 degree, मतलब थीटा जो है अगर वो 90 डिग्री नहीं है। मुझे एक बात बताओ, अरे एक फर्क नहीं पड़ता कि एंगल क्या है, हम खुद रख के देखेंगे कैसे। यहां कोस थीटा आ रहा है, अगर यहां थीटा की वैल्यू 0 डिग्री हो जाए बेटा तो कोस 0 क्या होगा, 1 होगा, होगा नहीं होगा। जबकि कोस 90 क्या होगा, कोस थीटा की वैल्यू 0 रखेंगे तो क्या आएगा, 1 आएगा, 90 रखेंगे तो क्या आएगा, कोस 90 क्या होता है, अरे साइन 0 0, लेकिन कॉस 0 1, कॉस 90 पे क्या हो जाता है, 0, इसलिए काम होगा ही नहीं, कुछ भी काम नहीं होगा। कब नहीं होगा, जब 90 डिग्री होगा। क्लियर है? बिल्कुल। 17 को है, हाँ बिल्कुल सर, किस पर, कानपुर 12 के, हाँ पूरे दिन में आपका इंतजार रहता है, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। अभी क्लासेस थोड़ी रफ्तार बढ़ने लगेगी, हिम्मत मत हारो, पढ़ते रहो, देखते रहो, बता रहा हूं मैं आपको। सफलता उनको मिलती है जो कुछ अपना समय देंगे पढ़ाई को, अगर समय नहीं दे रहे हो सोचे हाँ एक साथ कर लेंगे, कुछ नहीं हो पाता। वर्क डन याद रखो, तुमसे पूछेगा कि एरिया अगर एफ और एक्स के बीच में बनता है, एरिया अगर एफ और एक्स के बीच में बनता, बहुत चीज पूछ सकता है कि किस, कौन सा संबंध किसे रिप्रेजेंट करता है। अगर वो एक्स और टी के बीच में बनता है, वेग वेलोसिटी और टाइम के बीच में बनता है, याद है ये सब चीज बता रखी है मैंने। ऐसे ही पूछेगा कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अगर एफ और एक्स के बीच में जो एरिया कवर होगा वो एरिया क्या दिखाएगा, वो क्षेत्रफल वर्क डन को दिखाता है। याद रखना इस बात को। अगर वर्क डन दो तरह से होता है, एक कांस्टेंट नियत और एक वेरिएबल जो स्टेप बाय स्टेप बदलता रहे। वेरिएबल वही होगा जिसमें इंटीग्रेशन होगा, ये इंटीग्रेशन का साइन है। F S area under F X क्या रिप्रेजेंट करता है, कार्य को। बोलो बात समझ आई? Yes sir. Most important point पूछा था, वर्क डन क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। एनर्जी में जो बदलाव होता है, पर एनर्जी के परिवर्तन को क्या कहा जाता है, एनर्जी के परिवर्तन को क्या कहा जाता है, पावर, कार्य, ऐसे पूछेगा तो याद रखना वर्क डन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वर्क डन, बिल्कुल। हाँ, आइंस्टाइन वाला जो कुली कॉन्सेप्ट था इसी पर था, बिल्कुल जी। तिवारी जी आपका 13 को है, बहुत बढ़िया। 10 तक हम टारगेट रखेंगे कैप्सूल क्लासेस को पूरा करने की। जी बिल्कुल उमेश, चलिए अगला कहता है when body fall in a medium says air और वाटर, अगर एयर और वाटर में कभी बॉडी को डाला जाता है then work done gravitational force plus work done by resistance, मतलब जो वर्क डन लगेगा उसके ग्रेविटेशन फोर्स कितना लग रहा है और उसे वो पानी रोकने का कितना काम कर रहा है उसके इक्वल लगता है। क्लियर है? देखिए ध्यान से, एक रिलेशन होता है, संबंध होता है, आप देख पा रहे होंगे, नहीं तो मैं जूम कर देता हूं, ध्यान सुनना। एक रिलेशन होता है, रिलेशन पूछे जाता है, ये वाला रिलेशन देखो बच्चे, कहेगा एनर्जी जो है, energy directly proportional to P square upon two M. P क्या है यहां? लीनियर मोमेंटम। अगर वो तुमसे कहता है कि अगर बताइए लीनियर मोमेंटम को दोगुना कर दिया जाए तो एनर्जी पे क्या रिलेशन फर्क पड़ेगा, ऐसे रिलेशन पूछ लेता है यहां से संबंध। तो P क्या है? संवेग है, लीनियर मोमेंटम है। या ये पूछेगा E का relation, how E related to, how E related to P, P से कैसे रिलेटेड करती है, वन अपॉन P या डायरेक्टली P या डायरेक्टली P स्क्वायर या directly one upon P square, ऐसे पूछेगा। लेकिन ऐसे कौन बता पाएगा जिसे ये फॉर्मूला पता होगा। फॉर्मूला क्या है? E is equal to P square upon two M. बहुत बढ़िया, पीवी, हाँ जी, अभिषेक बेनीवाल, बिल्कुल बेटा। कमल जैसे बच्चे साथ साथ लिखते जाएं, बोलते जाएं, जो जो चीज बता रहा हूं उन्हें लगना चाहिए यस सर कि वो जिंदा हैं क्लास में। बोलो बात समझ आई? ऐसे ही एक रिलेशन पूछा जाता है वेलोसिटी का। मैंने देखो बताया फिर से, वेलोसिटी, वेलोसिटी का काइनेटिक एनर्जी के साथ कैसा संबंध है। ऐसे क्वेश्चन पूछेगा काइनेटिक एनर्जी को अगर दोगुना कर दिया जाए गतिज ऊर्जा को तो उसके वेलोसिटी पे क्या फर्क पड़ेगा। ऐसे प्रश्नों में वो ऐसे क्वेश्चनों में रिजल्टेंट का इस्तेमाल करता है। अगर कोई बच्चा रिजल्टेंट जानता होगा तो वो कर देगा। बोलो तो सही सर पुट क्या करना है पता लग जाएगा। मास के साथ इनवर्सली फैक्टर, या कहेगा कि बताइए v जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है option A one upon kinetic energy के अंडर रूट के equal, directly proportional to kinetic energy. मैं जो समझाना चाह रहा हूं यहां बैठा हुआ बच्चा समझ गया है, गुरुजी हम समझ गए कि इन रिलेशनों को याद करना है और इन रिलेशनों से क्वेश्चन ऐसे उठा सकता है। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ये मैंने फॉर्मूला तुम्हें ड्राइव करना भी सिखा रखा है। एक बच्चा बोल भी रहा है energy stored in spring, energy stored in spring सिंपल फॉर्मूला, बिल्कुल सिंपल, बाबा हुक्स वाला कॉन्सेप्ट जो चलता है। अगर कोई स्प्रिंग है बेटा, कोई गूंज है, ये स्प्रिंग है, बताओ तुमसे कहेगा इस इसमें एनर्जी जो होती है, इसमें जो ऊर्जा है वो कितनी होगी, तो जवाब दे के आना गुरुजी हाफ के एक्स स्क्वायर के इक्वल होगी। के क्या है? के उस स्प्रिंग का कांस्टेंट है, याद रखना। इसके बारे में बाबा हुक्स ने बताया था, हाफ के एक्स स्क्वायर। याद रखोगे? बोलो याद रखोगे? यस सर जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। आइए अब यहां ध्यान दीजिए, अगली नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड में बात करते हैं। ये बातें तो आपने अभी पढ़ी थी, सिर्फ हाफ एनर्जी पी की के स्क्वायर। अब देखो, ऐसा बच्चा जो पीछे की क्लास में भी उपस्थित था तो वो इस बात को बोलेगा यस सर आपने बताया है और बहुत अच्छे से बताया था। ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बेटा कैसा फोर्स है? कंजर्वेटिव फोर्स है। वो जी हिंदी मीडियम इसे संरक्षी बल के नाम से जानता है, कंजर्वेटिव फोर्स। अच्छा, एक होता है कंजर्वेटिव, एक होता है नॉन कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव वो होता है जिसे संरक्षी कहते हो, ऐसा जो इनिशियल और फाइनल पे डिपेंड करता, रास्ते पाथ पे डिपेंड नहीं करता, रास्ते पे डिपेंड नहीं करता कि रास्ता कैसा है। क्लियर है? जैसे देखो एक बिल्डिंग है, ये रही, उसकी छत ये है, एक बंदे की छत ये, यहां से यहां जंप करे, यहां से यहां जंप करे, अरे हमें मतलब नहीं है, यहां हमें मतलब है सिर्फ हाइट से कि एच कितनी है। एक बार हो सकता है ए हाइट यहां होगी, बी हाइट यहां होगी, टोटल ए और बी देखा जाए तो एच भैया कितनी लगेगी, उसके हाइट के अकॉर्डिंग एच हाइट लगेगी सिर्फ। तो ग्रेविटेशन फोर्स इनिशियल फाइनल पे डिपेंड करता है, वो ये डिपेंड नहीं करता कि कौन कैसे कैसे आ रहा है। और ऐसा रास्ता जो रास्ते पे, ऐसा बल, ऐसा फोर्स जो रास्ते पर, पाथ पर डिपेंड करता है, that is called non conservative force, उसे नॉन कंजर्वेटिव कहते हैं। बेटा बात क्लियर है? यस सर। कोई बताएगा नॉन कंजर्वेटिव का एग्जांपल? जॉनी शर्मा जी, राजू भाई, बिल्कुल बेटा बताइए, कोई बताएगा? हाँ तो बिल्कुल आराम से सर, फ्रिक्शन फोर्स, देखो ये आ भी गया, ये रहा घर्षण बल एक नॉन कंजर्वेटिव है, ठीक है। ये बातें महज बातें ही नहीं है, ये कई बार पूछी गई बातें हैं, लेकिन बच्चा इन्हें इग्नोर कर देता है और इसका महत्व तब पता लगता है जब पेपर में आती है, ठीक है। जल्दबाजी में बच्चा ऐसे क्वेश्चन गलत करके आए, सबसे ज्यादा दुख होता उसे। Force acting on a body related to the potential energy, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी पे लगने वाला फोर्स के साथ क्या होगा, F is equal to minus U D U upon D X, minus D U upon D X. चलिए अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, यहां ध्यान देना, क्या कहता है? Power depends on time, power time पर डिपेंड करती है, in which work is done. Power समय पे आधारित है, कब? जिसमें जब कार्य, जो कार्य किया जाता है उस time. Whereas work done does not depend on time. देखो कितनी बेहतरीन बात। वो जी P is equal to W upon T। क्या कहने आपके गुरुजी, सीधी देसी भाषा में बता दो। क्या कह रहा है कि भैया पावर टाइम पे डिपेंड करती है, लेकिन किंतु परंतु इंतु क्या क्या वर्क डन कार्य टाइम पर डिपेंड नहीं करता। क्लियर है? इस क्वेश्चन को कैसे पूछेगा मैं बताता हूं। वो कहेगा कि आपसे कहेगा power depend on work done, power depend on work done and work done depend on time. ये power does not depend on time, work done depend on time. Power depend on time, work done does not depend on time. Power depend on time, work done depend on time. मतलब समझ रहे हो? हाँ, चार कंडीशन बना दी उसने। तुम बोलोगे पावर टाइम पर डिपेंड करती है, लेकिन कब टाइम पे, कब? जब वर्क डन किया जाए। क्लियर है? लेकिन वर्क डन टाइम पे डिपेंड नहीं करता। बहुत बढ़िया, क्या बात, शाबाश, बहुत बढ़िया बेटा, समझ पा रहे हो मेरी इन बातों को, बहुत बढ़िया। अब देखो, in all type of collision, जितने भी कोलिजन होंगे, अब ऑप्शन देगा तुम्हें कैसे कैसे collision. In all type of collision, जितने भी कोलिजन होते हैं, जितने भी कोलिजन होती हैं, टक्कर होती हैं, प्रत्यक्ष आपने देखी होंगी, एक होता वन डायमेंशनल, एक होता टू डायमेंशनल, एक होता इलास्टिक कोलिजन, प्रतिस्था, अप्रतिस्था, प्लास्टिक कोलिजन। अंग्रेज लोग इलास्टिक कोलिजन, इनइलास्टिक कोलिजन और प्लास्टिक कोलिजन। प्लास्टिक कोलिजन का ही दूसरा नाम है परफेक्टली इनइलास्टिक। फिर से बोल रहा हूं बेटा, एक होता है इलास्टिक कोलिजन, इलास्टिक कोलिजन यहां ध्यान दो, देखो कैसे। इलास्टिक कोलिजन का मतलब यह है कि मैंने आपके हाथ में टेनिस बॉल दी, क्या कौन सी बॉल दी? टेनिस की, वो गद्दे वाली, बहुत ज्यादा जो गद्दा बचपन में देखी होगी, उसको आप हाथ में से ऐसे करते हुए, दीवार है सामने, दीवार से ऐसे ऐसे कैच कर ले तो आपके हाथ में आती है। यह है इलास्टिक। कौन सा? इलास्टिक, प्रतिस्था, टक्कर, कोलिजन। हिंदी में इंग्लिश में दोनों में बता रहा हूं। बॉल को ऐसे मारा, वो हाथ में आ गई, वो इलास्टिक है। अब मैंने तुमसे वो बॉल छीन ली और वो क्रिकेट की बॉल दे दी, लेदर वाली, जो क्रिकेट स्टेडियम में मैदान में क्रिकेटर खेलता है। अब वो जब मारोगे आप ऐसे हिट करोगे तो क्या वो तुम्हारे हाथों में आएगी? बिल्कुल नहीं, वो थोड़ी सी आगे आएगी। ये कौन सा है? ये है बेटा इन इलास्टिक।
अप्रतिष्ठा का एग्जाम्पल। अगर मेरी बातों को जस्ट इमेजिन कर रहे होंगे तो भी समझ आ रही होगी। अब मैंने क्या किया, तीसरे केस में, पहले केस में वो गद्दे वाली थी, दूसरे में वो लेदर वाली थी, वो नहीं पहुंची, वो यहां तक थी। अब तीसरे केस में मैंने क्या किया, मिट्टी का बना के दे दिया, एक मिट्टी की बॉल, ये लो भाई बालू मिट्टी, ऐसे चिकनी मिट्टी बना के दे दी, चलो करो। अब तुमने बॉल को लगाया दीवार पर, अरे सर ये तो चिपक गई। अब चिपक गया, चिपकना था उसे, गोबर की मिट्टी की कीचड़ की कैसी बॉल बना के दे दी मैंने, वो उस पर चिपक गई। बच्चे कलाकारी भी करता कर, कर, करते थे, कभी कहीं मिट्टी कोई ट्रॉली डालने वाला आता था तो दीवार पर चिपकाते थे ऐसे, वो चिपक गई। इसका नाम है इन इलास्टिक। इन इलास्टिक तो था, लेकिन नाम लगाओगे परफेक्टली इन इलास्टिक, परफेक्टली पूरी तरह इन इलास्टिक है। और परफेक्टली इन इलास्टिक का ही नाम होता है प्लास्टिक, क्योंकि वो प्लास्टिक की तरह चिपक गई। मेरी बात समझ आई? हाँ सर, क्या समझ में आई? अरे एक होता है इलास्टिक, एक होता है इनइलास्टिक और एक होता है परफेक्टली इनइलास्टिक। बेटा इसी का नाम है प्लास्टिक। एक बहुत बेहतरीन बात बोलने के लिए मैंने इसे समझाया है। जिंदगी में याद रखना, जिंदगी में याद रखना, कभी भी पूरी तरह परफेक्टली, परफेक्टली वर्ड बोला ना इसने यहां, परफेक्टली इनइलास्टिक, याद रखना परफेक्टली इनइलास्टिक कुछ नहीं होता है। याद रखना परफेक्टली इलास्टिक भी कुछ नहीं होता है। मतलब कहने का मतलब मेरा सार्थक अर्थ यह है, जहां जहां परफेक्टली वर्ड आ जाए ना, परफेक्ट कभी कुछ होता ही नहीं है। तुमसे पूछेगा परफेक्टली इलास्टिक हो सकता है, जवाब दे के आना नो सर। परफेक्टली प्लास्टिक को परफेक्टली इनइलास्टिक हो सकता है, नो सर। परफेक्टली का मतलब होता बेटा हंड्रेड परसेंट, और परफेक्टली कभी कोई चीज होती नहीं है जी, परफेक्टली कुछ नहीं होता। बहुत बढ़िया। अब देखो यहां तक बातें समझ आ गई? बिल्कुल sir. In all type of collision, जितने भी गुरुजी आपने बताए सारे कॉलिजनों में लीनियर मोमेंटम मतलब पी, पी मतलब क्या? संवेग। संवेग क्या होता है? कंजर्व होता है, संरक्षण होता है। Conservation means that which neither be created nor be destroyed but it can convert one form to another. अरे कंजर्वेशन का मतलब हिंदी में यह होता है संरक्षण, जिसे ना पैदा किया जा सके, जिसे ना नष्ट किया जा सके, लेकिन किंतु परंतु इंतु उसे एक स्थिति से दूसरी स्थिति में बदला जा सके, उसी का नाम है कंजर्वेशन, संरक्षण। तो लीनियर मोमेंटम क्या होगा? कंजर्वेशन होगा। किसमें? सबके सब में। बोलो बात क्लियर है? यस सर। पच रही है बातें जी। हिंदी वाली डीपीपी भी आ जाएगी बेटा, कोई नहीं। कल मैंने आपको शायद बता रहा था, कल बोला था मैंने कि स्टूडियो नया बनने जा रहा है, टाइम स्लॉट चाहिए मुझे बस।
क्लियर है? बहुत बढ़िया। हाँ जी मानी, हाँ बेटा यदुवंशी जी बिल्कुल हिंदी वाली डीपी पे आ जाएगी। इंग्लिश स्पोकन अच्छा बोलते हो, अच्छा जी। चलिए अपने को क्या, अपने को तो physics पढ़ानी है, आ जाओ। When a body certain mass moving with a certain velocity collide elastic perfectly, then कोई बॉडी है स्टेशनरी, वो टकराती है, कोलिजन की कंडीशन बता रखी है, then mass of body exchange and their velocity after collision, उनके वेलोसिटी बदल जाती है। ये चीज मैंने बता रखी है कोलिजन में ही। ये जो आरंभिक वाली थी, जब पीछे से टकराती है तो इसकी वेलोसिटी बढ़ जाती है और इसकी कम हो जाती है, तो इसका मोमेंटम इसमें संवेग बदल जाता है, ये पता है। नो मटेरियल, अ, अ, क्या कहता है, particle can be attain velocity greater than the velocity of light in vacuum. ऐसा आज तक कोई, आज तक ऐसा कोई मटेरियल है ही नहीं जो सी से ज्यादा हो जाए। बच्चे बच्चे को पता है। ओहो देखना देखना तुम्हारे सामने क्या बोल रहा है, कहता है, कहता है the graph between force, force on a spring. एक ग्राफ बनाया जा रहा है, ये देखो, ये फोर्स है, ये बल है, और एक्स क्या है, एक्स मतलब स्प्रिंग खिंचती जा रही है गूंज। अच्छा, एक्सपेंशन, एक्सटेंशन, देखो एक्सटेंशन बोल दिया, और कंप्रेशन। एक्सटेंशन मतलब किसी चीज को खींचना, कंप्रेस मतलब दबाना, संपीड़न करना। तो उसके बीच में फिगर जो होगा, ग्राफ कैसा बनेगा, वो ग्राफ ऐसे बनेगा, याद रखना इस बात को। क्लियर है? बोलो यहां तक बात क्लियर, एनी दिक्कत? बच्चा कहेगा नो सर जी, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। चलो बेटा अगली बेहतरीन बात है, सिर्फ चार स्लाइड है, इसकी ध्यान से सुनना बिल्कुल। अगर ए, फिर से पूछ रहा हूं आपसे, है कोई बच्चा जो बता पाएगा बेटा, अगर एफ और एक्स के बीच में जो ग्राफ बनाया जाता है, एफ फोर्स और एक्स डिस्प्लेसमेंट, उसके बीच में विस्थापन एक्स विस्थापन है, उनके बीच में जब ग्राफ बनाते हैं तो एक एरिया होता है, वो एरिया क्या दर्शाता है? है कोई जो बताएगा क्या रिप्रेजेंट करता है एरिया, बताना। अभिषेक, हाँ बेटा लव you. जॉनी शर्मा, नो दिक्कत। कमल, बोलिए बोलिए क्या होगा, क्या रिप्रेजेंट करता है? गुरुजी वर्क डन करता है। इतना टाइम लगा दिया आपने बताने में, कमेंट्स आपकी फास्ट होनी चाहिए ना बेटा। रितेश प्रजापत गलत बोल रहे हो, पावर नहीं होता। एफ और एक्स के बीच का अभी थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में बताया था। विजय शंकर यादव जी बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, वर्क डन।
क्लियर है? हाँ जी हाँ, कमेंट्स में बताते रहो साथ साथ। अच्छा, एक फोर्स होता है F is equal to F directly proportional to X, हकीकत में होता है माइनस, और F is equal to minus K X, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हुक्स लॉ। क्या कहते हैं? Hooke's law. थोड़ी देर पहले मैंने बताई थी हुक्स लॉ के अकॉर्डिंग एनर्जी कितनी होती है, तुमने तो बोला था गुरुजी हाफ के एक्स स्क्वायर होती है। What is K? K is Hooke's constant. Clear है? और एक्स क्या, वो कितनी खिंची है। अच्छा, अगर ग्राफ किसी भी इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी यू कितनी होती है, हाफ के एक्स स्क्वायर, उसके बीच में दिखाया जाए तो ग्राफ ऐसे होगा। याद रखना जब पेपर होगा तो पेपर में वो ऐसे ऐसे ऑप्शन देगा आपको, ऐसे ऐसे, और एक ऑप्शन ऐसे और दे देगा ए बी सी और डी। बताइए विच वन इज करेक्ट। और हो सकता है स्ट्रेट लाइन भी तुम्हें दे दे, सीधी लाइन भी दे सकता है, ठीक है। तो जवाब आपको दे के आना होगा। बोलो बता दोगे? हाँ जी हाँ बता दोगे। Restoring force of Hooke's law, बहुत बढ़िया। हाँ जी क्लियर है? यस सर। एनी दिक्कत? नो सर। क्या कहता है, u is equal to K X पता है, ग्राफ u और x के बीच में रिप्रेजेंट किया जाए तो देखो बेटा ऐसे बना सकता है, वो डिपेंड करेगा u x है कैसे, ठीक है। अगला देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखना कि kinetic energy of a projection of mass m with velocity v, angle इतना दे रखा तो कितनी होती है, हाफ एम यू स्क्वायर। याद रखना के का, के का मान है जो ट्रेजेक्टरी के होता है के कॉस स्क्वायर एक्स। चांसेस अगर हैं, थोड़ा सा पूछा गया रेयरली तो ज्यादातर बच्चा गलत करके आएगा। प्रोजेक्टरी के बारे में पूछेगा कि काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, के कॉस स्क्वायर एक्स, के साइन स्क्वायर एक्स दे देगा, के टेन स्क्वायर एक्स दे देगा, तो जवाब लगा क्या होगा, के कॉस स्क्वायर एक्स। बोलो बात क्लियर है? Yes sir. A body is move, कहता है unidirectionally on which the constant power act as displacement of a body and time taken for displacement. कर दोगे इसे तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला स्लाइड देखिए, ये पूछा था जी, ये वाला, ये वाला पॉइंट पूछ रखा है, ठीक है। देखो बेटा ये शायद मुझे लगता है सेकंड लास्ट है, हाँ बस लास्ट ये यूजफुल टिप्स लास्ट वाला ये पहले देखिए इसे, ये वाला देखिए अभी क्या कहता है, अगर आप देख पा रहे हैं देखो, a uniform chain of mass m, mass m है, लेंथ एल है, lying on a smooth table, एक स्मूथ टेबल है, उस टेबल पर ले, लाइंग कर रही है, ले करती है। If one upon x is the part of length hanging vertically downward, one up, तो वर्क डन कितना होगा उसे पुलिंग खींचने में, कितना वर्क डन लगाना पड़ेगा। भाई साहब बेहतरीन पॉइंट है, बेहतरीन अपने आप में। अगर वो यही पॉइंट दे दे क्वेश्चन की फॉर्म में एज इट इज दे दे और यहां अगर ऑप्शन बदल दे तो जन कितने बच्चों की हवा खुशक हो जाएगी, जबकि वो सिंपल सिंपल रिजल्टेंट और कुछ नहीं है। याद रखो, work done W is equal to M G L upon two X square. बेटा याद रखना, वो कहेगा कि M है, लेंथ है और वन अपॉन एक्स टाइम्स का हैंगिंग है उसका वर्टिकली, वर्टिकली अगर वो लटकी हुई है तो उस टाइम पे बताओ कितना वर्क डन लगेगा, तो M G L upon two X square. याद रखोगे? बोलो बोलो, याद रखोगे? हाँ हाँ बेटा, न्यू बैच की मीटिंग हो गई, मेरा इंडिविजुअल बैच भी आएगा प्रबल अकेडमी ये इस पे मोबीशाला पे। ऐसा बच्चा जिसे नहीं पता है तो बता देता हूं, मोबीशाला ऐप डाउनलोड करो और वहां कोड लगाना N O S T fifty fifty caps lock में, N O S T fifty fifty ये कोड लगा लो। मोबीशाला जैसे व्हाट्सएप डाउनलोड करते हैं ऐसे कर लो। क्लियर है? यहां एक बहुत बहुत बेहतरीन प्रोग्रामिंग चल रही है, बहुत बेहतरीन, और सिर्फ लिमिटेड सीट रखूंगा, ओनली लिमिटेड, और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने का वादा करूंगा। सिर्फ उस बैच के लिए मेरी कल मीटिंग हुई थी और वो जब आएगा आपको पता लग जाएगी। क्लियर है? प्रबल पे भी मेरे बैचेज आएंगे अभी, तो ये आप डाउनलोड कर लें कोड N O S T fifty fifty, N O S मतलब नोस्ट्रम। चलिए बेटा, linear momentum is conserved in all type of collision. Linear momentum क्या होता है? कंजर्व होता है। अजी संवेग कंजर्व होता है सब टाइप के कोलिजन में। क्या तुम ये बात पहली बार सुन रहे हो? अच्छा सर जूम करके बता दीजिए। ये लो बेटा देखो, चलिए ये लीजिए। क्या ये बात तुम पहली बार सुन रहे हो? नो सर। अगला देखो, kinetic energy is conserved only in perfectly elastic collision. Kinetic energy मतलब गतिज ऊर्जा जो होती है ना, वो परफेक्टली इलास्टिक, इनइलास्टिक नहीं है, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में काइनेटिक एनर्जी कंजर्व होती है। समझदार भाइयों, एक बात बताओगे, क्या परफेक्टली कभी कुछ होता है क्या? नहीं होता। अरे नहीं होता। हाँ, लेकिन याद रखना काइनेटिक एनर्जी क्या होगा। अक्षय कुमार जी आपने, चलो आपने बात कही तो बता ही देते हैं। लड़का बोला सर उसमें तो आपके साथ मूवीशाला में धोखा हुआ था, वो धोखा जो हुआ था वो उसका निवारण हुआ और पता लगी जो था वो सॉल्यूशन हुआ। वो बच्चा पूछ रहा तो सामने कैमरे के सामने जवाब दे ही देते हैं। हाँ जी हाँ, वो धोखा था, वो कोई अननोन पर्सन था, यहां का नहीं था, और वो अननोन पर्सन था और जो उसकी फिर पता लगी यहां के किसी तरह का कोई किसी ने धोखा नहीं दिया।
वो बाद में जब जांच होके आई तो पता लगा। बाकी ये जो चीज रहेगी अब पूरी तरह अंडर सीक्रेट रहेगी, किसी भी तरह का कोई लीकेज नहीं। हाँ जी क्लियर है सुमित? हाँ जी हाँ बिल्कुल सही बात कह रहे हो, नहीं सर हो नहीं होता, क्यों? परफेक्टली कुछ वर्ड होता ही नहीं है। अगला क्या कहता है बेटा, the ratio of, the ratio of, देखो क्या कहता है ये बच्चा, अगर आप बोल रहा है धोखा हुआ तो कुछ बच्चों को पता नहीं लगे क्या कहना चाह रहा है। मैं बताऊं, मेरे चैनल पे किसी ने दूसरे चैनल के नाम से पिन कर दिया था जो मेरे लिए गलत था, और वो जिस प्लेटफॉर्म से हुआ था उनको भी सुनाया, और जिस अलग कोई बंदा आया था किसी का और मेरी लाइव सेशन पे उसने पिन कर दिया था जो गलत था। ठीक है, वो समाधान हो गया। अब भाई आप अपने छोटे भाई की तरह तो आपसे हर बात करने में कोई वो नहीं, मैं छिपाना मुझे आता नहीं, सीधा बोल देते हैं। हाँ जी, क्योंकि दूध दही का खाना और टेंशन मुक्त Haryana. <laughs> चलिए आइए, the ratio of relative velocity of separation of relative velocity to the approach of two collision known as E coefficient of restitution. बेहतरीन पॉइंट है जी, बेहतरीन पॉइंट, ये पूछा जाता है। और ई के मैंने पॉइंट भी लिखवा रखे हैं बेटा, देखो ये ये रहा कोफिशिएंट रेस्टिट्यूशन, रेस्टिट्यूशन ई का मान आता है ई बराबर वन, ई बराबर जीरो, कैसे कैसे आएगा पूछेगा। फिर से बताता हूं, दो दो कोलिजन के अनुपात को, कौन सा अनुपात? अरे ratio of relative velocity of separation of relative velocity to approach of two colliding body, दो कोलाइडिंग बॉडी के वेलोसिटी के अनुपात को हम हमेशा रेस्टिट्यूशन ऑफ ई कहते हैं, कोलिजन कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। इसमें ई का मान, अगर बेटा ई का मान वन के इक्वल है, अगर E is equal to one के इक्वल आ रहा है तो याद रखना वो परफेक्टली इलास्टिक कहा जाएगा। और अगर ई की वैल्यू जीरो के बराबर आ रही है तो इसे इनइलास्टिक कहते हैं। क्या कहते हैं? इनइलास्टिक। याद रखोगे? अरे याद रखोगे? यस सर, कोई दिक्कत तो नहीं है? बिल्कुल नहीं है, बहुत बढ़िया। हाँ बेटा Telegram पे पूरी डिटेल डाल देंगे बैच की जो आएगी, बिल्कुल। नहीं ओम, ओम जी ऐसी कोई बात नहीं। हाँ जी देखो बेटा, एक कहावत होती है और मेरे पिताजी इस बात को बोलते बहुत सही लगता है, जिंदगी में याद रखो अपनी नीयत साफ रखो।
जिस व्यक्ति की नीयत साफ होती है ना, नीयत साफ समझते हो? नीयत साफ का मतलब किसी दूसरे के प्रति कोई चीज अच्छी लगी, ये मेरी है, या पैसा लगा, किसी की बिल्डिंग अच्छी लगी, कार अच्छी लगी, अपना नीयत खराब करना। जिंदगी में याद रखो, जिसकी नीयत साफ होती है ना, लक्ष्मी उसके पीछे पीछे अपने आप दौड़ी हुई आती है। समझ रहे हो? नीयत साफ रखना, नेक नीयत रखो अपनी, ठीक है। कोई किसी के साथ छल करे, कपट करे, परमेश्वर पे छोड़ दो, ठीक है। ये मैं अपने कुछ सिद्धांत बता रहा हूं आपको जीवन के, बहुत अच्छे रहोगे और सुखपूर्वक रहोगे, अति आनंद इसके साथ रहोगे, ठीक है जी। चलिए, पेपर कैसा आएगा? पेपर बिल्कुल एकदम आनंदित आएगा, याद रखना। तुम ये कहोगे हाँ सर ये भी सुना था, ये भी सुना था, ये भी पढ़ा था, ये पढ़ा था, बार बार बोल रहा हूं, यही वक्त है जागने का। हाँ जी, पेपर बहुत बेहतरीन आएगा। विजयी भव बेटा, मिशन Air Force, सभी को विजयी भव। लग जाओ जी जान से, जब जब मैं लाइव आ जाऊं लाइव देख लिया करो, नहीं है तो कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देखो, लेकिन लाइव सेशन में आने की कोशिश करो, क्योंकि बेटा रिकॉर्डेड फॉर्म नहीं देखी जाती फिर बाद में। चलिए, when a steel ball is dropped from a height h1 and steel surface that ball रखी है, देखो बेटा ये होता है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का फॉर्मूला। दो अलग अलग हाइट हैं तो उनका अनुपात क्या होगा, h2 अपॉन में h1 का अंडर रूट। इसी को बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, ठीक है, ई। अब देखिए वेलोसिटी ऑफ टू बॉडीज u1 और u2, उनके कोलिजन का मान याद रखना, सबसे बड़ा मोस्ट इंपोर्टेंट। अभी देखो थोड़ी देर में पूछूंगा तुमसे मैं, ये कोलिजन की मेन इक्वेशन है बेटा, मेन मुख्य इक्वेशन है, याद रखना। V1 क्या है, V1 क्या है, फिर से बोल रहा हूं, अगर ये u1 है तो ये u1 है, बिल्कुल सर। U2 क्या है, ये है u2, ये u2 ने इसमें टक्कर मारी, ठीक है। अब इसकी वेलोसिटी क्या बन गई, v1, और ये क्या बन गई, v2। तो ये कहता है v1 और v2 बताओ, कैसे भी आ सकता है यहां से। दो बॉडीज अगर मान चलो एक खड़ी हुई है रेस्ट में, तो u1 का मान बेटा u2 कितना बन जाएगा, जीरो। अरे कोई चीज रेस्ट में होगी तो क्या बन जाएगा, जीरो। क्लियर है? चलिए, कहता है if two bodies of equal masses, अगर वो इक्वल मास की हैं बराबर, तो वन डायमेंशन इलास्टिक कोलिजन हो रहा है, तो their velocity are interchange after collision, तो उनकी वेलोसिटी आपस में बदल जाती है। नहीं आई बात समझ? देखो एक दिशा में कोलिजन हो रहा है, ये कार चल रही है, ये कार आई, टक्कर लगी, तो ये वाली वेग, इसका वेग इसके वेग में बदल जाता है। ये सिंपल लाइन थी। वेलोसिटी दो बॉडीज की अगर होती है तो वो बदल जाती है एक दिशा से दूसरी जब टकराती है। क्लियर है? बहुत बढ़िया।
मॉडरेट आर द सबस्ट्रेट, ये दिखा रखा कि कैपेबल होते हैं। Heavy water and graphite are use as the example of moderator. Moderator का एग्जांपल क्या होते हैं, याद रखना इस बात को। हैवी वाटर और ग्रेफाइट दो बॉडी इक्वल मास की हैं, परफेक्टली कोलिजन में जा रही हैं, तो उसके बाद उनका initially rest perpendicular to each other. Clear है? इन ये जो पॉइंट लिख रखे हैं ना, दो बॉडी दो बॉडी वाले, वो सारे पॉइंट यहीं से बनते हैं, इन बात को याद रखना, ठीक है जी। चलिए एक आखिरी स्लाइड और बेटा, लास्ट है, यूजफुल टिप्स। एक आखिरी स्लाइड बस आपके सामने, देखिए एक बार, बताओ थोड़ा सा फास्ट अंदाज में बताना। वर्क डन बताओ क्या होता है, W is equal to F dot S होता है। अरे इसे एरिया अंडर एफ ए और डिस्प्लेसमेंट का हो, सुन रहे हो मेरी बात, सुन रहे हो? यस सर। बेटा वर्क डन कह रहा है ये कार्य, आज देखो कार्य के कितने नामकरण करेंगे हम, पत्रा के अकॉर्डिंग नामकरण निकाले गए अलग अलग। वर्क डन को एरिया अंडर फोर्स डिस्प्लेसमेंट का हो, या फिर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का हो, या फिर चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का हो, ऐसे क्वेश्चन के के और एक ऑप्शन कहेगा ऑल अबव, और कह देगा यहां क्वेश्चन बना के which one is correct, which one is correct for work done. निम्न में से कार्य के लिए कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए उसका क्षेत्रफल को दिखाता है एफ और एक्स के बीच के, दूसरा गतिज ऊर्जा का परिवर्तन दिखाता है, या स्थिर ऊर्जा का परिवर्तन दिखाता है। इस तरह से तुमसे पूछेगा, मेरी बात समझ रहे हो, या ऑल अबव, तो जवाब देके आओगे ऑल अबव।
लिख के भेज दो एक बार, मैं सर को भेज दूँगा।
क्लियर है? विजय शंकर, ओम, हाँ बेटा, बेटा एग्जाम की बात छोड़ो, यहां ध्यान दीजिए अभी। अर्पित, हेलो बेटा, हेलो, ठीक है। चलिए अब देखो, एक होता है बेटा retarding force. Retarding force body पे क्या होता है? Change in the ratio of change in kinetic energy to the distance travel by body. ये पूछी जा सकता है, अगर उसने कभी यूनिट भी पूछेगा या डायमेंशन पूछ सकता है तुमसे, रिटार्डिंग फोर्स की डायमेंशन बताओ, निकल के वही आएगी, देखना। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, या कहेगा ये रिटार्डिंग फोर्स, रिटार्डिंग फोर्स जो है वो एक किसका अनुपात है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का वेलोसिटी के साथ, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का डिस्टेंस ट्रेवल के साथ, तो लगा दोगे yes sir. Increase in the mass of liquid when heated, जब किसी लिक्विड को गर्म किया जाता है तो उसका मास बढ़ जाता है, ऐसा इसलिए delta M is equal to delta M is equal to E upon C square. और ये आपने स्पेसिफिक हीट वगैरह पढ़ी होंगी, डेफिनेशन पढ़ी है ना? Yes sir.
ठीक है, अब ये डेली जाएगा, ये दो घंटे की क्लास डेली जाएगी।
बेटा पढ़ाई कर लो। हाँ जी, एनर्जी भी होता है। हाँ इन, बिल्कुल बिल्कुल विजय शंकर सही कह रहे हो,
सर को दिखा दूंगा एक बार, सर को भी।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो, शाबाश। जो बात बताता जा रहा हूं उन्हें बोलते चलो साथ साथ। अब हमारे पास बेटा वक्त नहीं है कि ज्यादा बातें कर पाए, बस इतना याद रखो, सीरियस होकर थोड़ा पढ़ लो, ये CAPSULE क्लास बहुत काम देंगी आपको, ठीक है जी। देखो P इज इक्वल टू क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम, या P is equal to F force into velocity. कोई कोई व्यक्ति तो ऐसा कह रहा होगा सर ऐसा भी कोई फॉर्मूला क्या होता है क्या? बेटा फिर से बोल रहा हूं, power is equal to work upon time कहो, मतलब कार्य बटे समय कहो, या फिर F इंटू वी कहो। ये बात भी पूछी गई है, कोई बच्चा यही जानता होगा फॉर्मूला डब्ल्यू अपॉन टी, ये किसी बच्चे ने सुना एफ इंटू वी? और ये क्वेश्चन पूछा था यूपीएससी ने, यूपीएससी के असिस्टेंट कमांडेंट में पूछा था ये क्वेश्चन। एफ पी, हकीकत बताऊं इसका नाम, हकीकत में बेटा ये पावर नहीं होती, इसका नाम इंस्टेंटेनियस पावर होता है, याद रखना। तो पावर का फॉर्मूला एफ डॉट वी भी होता है, F velocity force into velocity, या फिर change in kinetic energy upon time को भी कहते हैं। तो देख लो बेटा पावर के आज इतने फॉर्मूले। बोलो बात समझ आई? बोलो बात समझ आई? यस सर, बिल्कुल। चलिए एनर्जी, एनर्जी जब अरे P is equal to energy upon time है तो energy is equal to P into T बनेगा नहीं बनेगा? यस सर। देखो भाई साहब मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट, क्वेश्चन था इस पे, Air Force में क्वेश्चन था, if the kinetic and body is increase by N percent, N percent मतलब दो परसेंट बढ़ जाए तो बताइए क्या फर्क पड़ेगा, उसके मोमेंटम कितना परसेंट बढ़ेगा। अब ऐसे ऐसे पॉइंटों को क्वेश्चन उठते हैं और अगर बच्चा ना करके आए, सुनने के बाद भी ना करे, तो फिर वो, वो मंदबुद्धि की कैटेगरी में है। जब उसे बोल रखा है कि काइनेटिक एनर्जी एन परसेंट बढ़ जाए तो मोमेंटम पे क्या फर्क पड़ेगा? सर सिंपल फॉर्मूला है, वो एन जितना तुम बोल रहे हो ना, दो तीन चार परसेंट, वो यहां पुट कर देना, सॉल्व कर देना, इंटू हंड्रेड करते ही परसेंटेज निकल के आ जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट, तभी स्टार लगाया मैंने इस पे। बोलो बात समझ आई? यस सर। चलिए बच्चे समझ पा रहे हैं। अब देखो बेटा एक आखिरी पॉइंट और था, लास्ट पॉइंट इस क्लास का last point, if the momentum of body is increase n percent. वाह गेम खेल रहे हो सर, पहले काइनेटिक एनर्जी को बढ़ाया, मोमेंटम पूछ रहे हो, अब मोमेंटम बढ़ा रहे हो, काइनेटिक एनर्जी पूछ रहे हो। कैसे? If the momentum of body is increase by n percent तो काइनेटिक एनर्जी कितने परसेंट बढ़ जाएगी? तो हंड्रेड प्लस एन अपॉन हंड्रेड, यहां स्क्वायर आता और यहां अंडर रूट आता, इस बात का याद रखना बस।
और इसका फॉर्मूला इस पे चाहो तो मैं छह न्यूमेरिकल बना सकता हूं, दो चार इस पे, दो चार इस पे। अरे क्या फायदा सर जब कॉन्सेप्ट पता है, फॉर्मूला पता होना चाहिए बस, और कुछ नहीं होगा। अब बताने की जरूरत तो नहीं कभी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, मोमेंटम परसेंट निकाल दोगे, यस सर। बोलो यहां बैठा हुआ बच्चा शाबाश, बोलो इतनी बातें पची कि नहीं पची? यस और नो जवाब दीजिए। बिल्कुल yes sir, you are the best, yes yes yes, शाबाश, पच गई। हाँ जी दीपक जी, बेटा बात क्लियर है? हाँ, तो ये आपकी आखिरी स्लाइड थी और यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक बार यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत हो, एनी प्रॉब्लम, तो वो पूछ सकता है। क्लियर है? चलिए बेटा सौरभ, पढ़ाई करो, यही जो पढ़ा रहा हूं मैं इधर ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। physics अगर आपको लग रहा है कि सर physics से डर लगता है, तो physics का समाधान Nostrum Study Point पे है आपके सामने। और किसी सब्जेक्ट की हम आप गारंटी नहीं लेते, क्यों? क्योंकि और सब्जेक्ट को आप पढ़ रहे हो, मुझे पता है, जहां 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 बेस्ट बेस्ट एजुकेटर हैं पढ़ लो आप। बेटा स्पेसिफिक जो होता है ना, स्पेसिफिक की खासियत ही अलग होती है, याद रखना इस बात को, क्लियर है? इसीलिए हम स्पेसिफिक है बिल्कुल कोर अलग, physics को स्पेशल। अब जो मेरा अगला टारगेट होगा वो प्लेटफॉर्म पे कोर physics के साथ उतरूंगा, स्पेशल ओनली physics, और लिमिटेड एडमिशन करूंगा, सिर्फ लिमिटेड फीस उच्च रखनी पड़े चाहे, लिमिटेड एडमिशन कि भैया सौ एडमिशन लूंगा, सौ ही निकालूंगा मैं, लेकिन उस सौ से रिजल्ट चाहिए मुझे, और वो रिजल्ट मैं निकालने का तरीका मुझे पता है, क्योंकि हर चीज मेरे ग्रिप में रहेगी, इसीलिए मैं कोर physics चलाऊंगा। अब कुछ दिन में आपके पास नोटिफिकेशन मिलेगा, पता लग जाएगी। उनके लिए चाहे मुझे रात को दिन को कैसे भी मेहनत करनी पड़े। बेटा जब बैच लॉन्च करते हैं ना, तो जब बैच को पूरी तरह कराया जाता है तो उसको निभाया जाता है ढंग से। मैंने अभी जब लास्ट टाइम प्रबल पे जब बैच हुआ था, आपको पता कितने जो वीडियोस लिमिटेड होती हैं, अस्सी से नब्बे घंटे में आपको अस्सी से नब्बे क्लासेस में, डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास में आपको physics पूरी करनी पड़ती है। एक सौ अट्ठारह क्लास गई थी, एक सौ अट्ठारह क्लास में। सोचो ये तो सिलेबस सिलेबस गया तो रिवीजन अलग होता है फिर, समझ रहे हो? हाँ, तो वही चीज है। मैथ आप जहां से चाहें वहां से पढ़ें, इंग्लिश आप जहां से चाहें वहां से पढ़ें, physics आप जहां से चाहें वहां से पढ़ें। जिनकी मन और दिल और दिमाग कहता है कि हां गुरुजी आपके पास आनंदित है और सफलता की सीढ़ी तुम्हें मिल सकती है, क्योंकि मेरे पास ऐसे ऐसे बच्चे आए हैं, मैं जो बच्चा जगह जगह टीचरों पे पढ़ाए, यहां घुमा, बेहतरीन से बेहतरीन प्लेटफॉर्म, नाम नहीं लूंगा, और लास्ट में आके कहते हैं गुरुजी लास्ट चांस है, नैया पार करा दो, और ऐसे बच्चों की नैया पार हुई है। ठीक है, मैंने बीच में स्टेटस वगैरह भी दिखाए थे आपको, बच्चों के मैसेज थे बिल्कुल।
बहुत बेहतरीन टोटल 68 क्लास हुई है, अक्षय कुमार जी ने बोल दिया टोटल। और बेटा अक्षय कुमार 68 तो इस वजह से हुई थी कि चैनल प्रॉपर चल नहीं पाया था वहां, सोचो और क्लासेस होने वाली थी, ठीक है, चैनल पे दिक्कत आ गई थी। चलिए, और मैं जो अपना बैच बिल्कुल कोर physics, जो बच्चा ये कहता है ना सर जीरो है, अभी मैं अभी नीट का एक बैच लेके आया हूं, उसमें ऑफलाइन बैच लेके आया हूं, तो उसमें पता लगी बहुत सारे बच्चे हैं ऑफलाइन में। एक बच्चा ऐसा जिसे ये नहीं पता थी कि सर अगर, ध्यान सुनना बेटा, ये टी की पावर माइनस वन लिखा हुआ और मैंने यहां लिखा हुआ था टू माइनस का, मैंने बेटा इसे ऐसे लिख सकते हैं माइनस ऐसे वन अपॉन टू टी ऐसे लिख सकते हैं। उस बच्चे को ये नहीं पता लग रही ये कैसे है। अब भैया ऑनलाइन का तो यही पढ़ाई होगी, पढ़ाई पढ़ी नहीं है नाइन टेंथ में तो कहां से पढ़ाएगा वो। जब पता है कोई भी पावर नीचे आती है तो उसका साइन बदल जाता है टी। मैं ऐसे बेसिक बेसिक करके पढ़ा रहा हूं, ठीक है बच्चे। चलिए बहुत अच्छा, अभी आपकी क्लास है इधर सर की आगे, और जैसा होगा आपको मैसेज कर दिया जाएगा। Telegram चैनल पर बने रहें, ध्यान रखें। अगली capsule क्लास नंबर 7 में आपसे मिलेंगे। ओके स्टूडेंट्स, जय हिंद।